दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम उत्तराखंड के गढ़वाल के गांव से आए अजय सिंह से योगी आदित्यनाथ बनने के सफर के बारे में जानने वाले हैं। योगी जी के निजी जीवन से जुड़ी हुई बहुत सारी ऐसी कड़वी सच्चाइयां हैं जिन्हें ज्यादातर लोग नहीं जानते हैं और आज इस वीडियो में हम आपको योगी जी की लाइफ से जुड़ी हुई कुछ ऐसे ही चौंकाने वाले पहलुओं के बारे में बताने वाले हैं। अगर आप भी इनके बारे में जानने को उत्सुक हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के नतीजे आ चुके हैं और जैसा कि आप सभी जानते ही होंगे कि भारतीय जनता पार्टी के योगी आदित्यनाथ जी ने इस चुनाव को जीतकर एक नया रिकॉर्ड कायम कर लिया है। रिकॉर्ड इसलिए क्योंकि 80 के बाद से पहली बार ऐसा हुआ कि एक ही व्यक्ति लगातार दूसरी बार यूपी का सीएम बना है। अब योगी आदित्यनाथ को एक पॉलिटिशियन के रूप में तो हर कोई जानता है, लेकिन क्या आपको पता है कि योगी जी सीएम होने के साथ ही एक हिंदी मैगजीन योगवाणी के चीफ एडिटर हैं और गोरखनाथ मंदिर के महंत भी हैं और साथ ही देश में सबसे कम उम्र के सांसद बनने का रिकॉर्ड भी इन्हीं के नाम है। दोस्तों, आदित्यनाथ जी का जन्म 5 जून 1972 को उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल जिले के पंचूर गांव में रहने वाले एक गढ़वाली राजपूत परिवार में हुआ था। जन्म के समय में उनका नाम अजय सिंह बिष्ट रखा गया था, जबकि योगी आदित्यनाथ नाम उन्हें संन्यास लेने के बाद से दिया गया। योगी जी के पिता का नाम आनंद सिंह बिष्ट और माता का नाम सावित्री देवी है। उनके पिता एक फॉरेस्ट रेंजर थे जिनका देहांत साल 2020 में कोरोना के लॉकडाउन के दौरान हुआ था। फैमिली की अगर बात करें तो योगी जी चार भाइयों और तीन बहनों यानी कि सात भाई बहनों में से दूसरे नंबर पर पैदा हुए थे। वहीं एजुकेशन की अगर बात की जाए तो उन्होंने अपनी हाई स्कूल तक की पढ़ाई पौड़ी गढ़वाल के ही लोकल स्कूल से की और फिर आगे की पढ़ाई ऋषिकेश के श्री भारत मंदिर इंटरमीडिएट कॉलेज से कंप्लीट की थी और फिर इसके बाद से आगे की पढ़ाई के लिए उन्होंने श्रीनगर की हेमंतवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया, जहां से उन्होंने बीएससी मैथमेटिक्स करके अपने बैचलर्स की डिग्री हासिल की। हालांकि इसके बाद इन्होंने एमएससी करने के लिए भी एडमिशन ले लिया था, लेकिन उस समय राम मंदिर के लिए हो रहे आंदोलन की वजह से इनका ध्यान पढ़ाई से हट गया और उस आंदोलन से जुड़ने के लिए योगी जी ने अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी। यूं तो योगी जी ने ऑफिशियली साल उन्नीस सौ अंठानवे में पॉलिटिक्स को अपना करियर बनाया, लेकिन सही मायनों में अगर देखें तो उनके पॉलिटिकल करियर की शुरुआत इससे कई साल पहले हो गई थी। दरअसल योगी जी को पॉलिटिक्स में शुरुआत से ही दिलचस्पी थी, जिसके चलते अपनी कॉलेज की पढ़ाई के दौरान उन्होंने अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद यानी कि एबीवीपी को ज्वाइन कर लिया था और उनकी गिनती एबीवीपी के उभरते हुए स्टूडेंट्स लीडर्स में भी की जाने लगी थी। अब योगी जी स्टूडेंट्स इलेक्शन लड़ना चाहते थे, लेकिन एबीवीपी ने उन्हें टिकट नहीं दिया। ऐसे में इन्होंने एक निर्दलीय सदस्य के रूप में चुनाव लड़ा। हालांकि उस चुनाव में उन्हें हार नसीब हुई थी। अब दोस्तों यहाँ तक देखें तो योगी जी की लाइफ भी दूसरे आम लोगों के जैसे ही पूरी तरह से नॉर्मल थी। यहाँ तक कि उस समय वे खुद भी अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद से कोई अच्छी जॉब करते हुए अपने जीवन को बिताना चाहते थे।
लेकिन तभी कुछ अचानक ऐसा हुआ जिससे कि उनकी लाइफ हमेशा के लिए बदल गई। दरअसल हुआ यह कि जब वो कॉलेज में थे तभी अयोध्या राम मंदिर मूवमेंट तेज हो गया और क्योंकि योगी जी खुद भी शुरुआत से ही राम मंदिर निर्माण के पक्ष में थे, इसलिए उस मूवमेंट में अपना योगदान देने के लिए साल 1990 में उन्होंने यह आंदोलन ज्वाइन कर लिया था। और इसी दौरान उनकी मुलाकात महंत बाबा अवैद्यनाथ जी से हुई थी, जो कि उस समय गोरखनाथ मंदिर के प्रधान पुजारी व पीठाधीश्वर थे। योगी जी महंत अवैद्यनाथ बाबा जी से मिलकर इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने अपना पूरा जीवन उनका शिष्य बनकर बिताने का निर्णय ले लिया। और इस तरह से सिर्फ 21 साल की उम्र में उन्होंने अपने घर पर बिना बताए सांसारिक जीवन से संन्यास लेकर महंत अवैद्यनाथ जी के आश्रम को ज्वाइन कर लिया। महंत अवैद्यनाथ जी खुद भी योगी जी की विचारधारा और इतनी कम उम्र में उनके कौशल को देखकर काफी ज्यादा इंप्रेस हुए थे, जिसके चलते 15 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे के दिन उन्होंने योगी जी को नाथ संप्रदाय की गुरु दीक्षा देकर अपना शिष्य बना लिया और इस तरह से उनका नाम अजय सिंह से बदलकर योगी आदित्यनाथ हो गया। इसके बाद से योगी जी सच्चे मन से अपने गुरु की सेवा में लग गए और साथ ही उन्होंने आश्रम का पूरा कार्यभार भी अपने खुद के कंधों पर ले लिया। और दोस्तों, ऐसे ही योगी जी की सेवा को देखते हुए सिर्फ कुछ ही समय में महंत अवैद्यनाथ जी ने उन्हें अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया और साथ ही उन्नीस सौ अंठानवे में उन्होंने योगी जी को अपना पॉलिटिकल वारिस भी बना दिया। दरअसल महंत अवैद्यनाथ जी प्रधान पुजारी के साथ ही एक मंझे हुए पॉलिटिशियन भी थे, जहां वो हिंदू महासभा व भारतीय जनता पार्टी के लिए गोरखपुर से चार बार सांसद रह चुके थे। साल उन्नीस सौ अंठानवे में महंत अवैद्यनाथ जी ने योगी जी से कहा कि इस बार उनकी जगह पर वो गोरखपुर सीट से लोकसभा का इलेक्शन लड़ें। अब योगी जी भला अपने गुरु की बात को कैसे टाल सकते थे? वे बिना कोई सवाल किए उस इलेक्शन में खड़े हो गए और इस तरह से योगी जी के ऑफिशियल पॉलिटिकल करियर की शुरुआत हो गई, जहां उन्होंने न सिर्फ अपने पहले इलेक्शन में जबरदस्त जीत दर्ज की, बल्कि साथ ही सिर्फ 26 साल की उम्र में देश के सबसे कम उम्र के सांसद बनने का रिकॉर्ड भी अपने नाम कर लिया। इसके बाद साल उन्नीस सौ अंठानवे से 2017 तक वे गोरखपुर सीट से लगातार पांच बार सांसद बने। अब यूं तो सांसद बनकर योगी जी ने बहुत से अलग-अलग व अहम काम किए, लेकिन उन्हें सबसे ज्यादा पहचान उस हिंदू युवा वाहिनी ग्रुप ने दिलाई, जिसका गठन इन्होंने साल 2002 के दौरान किया था। दरअसल योगी जी ने रिलीजियस ग्रुप को गौ माता की सेवा और एंटी हिंदू एक्टिविटीज से डील करने के लिए बनाया था। और दोस्तों, इस तरह से योगी जी ने अपने काम से सालों तक सभी को बहुत ज्यादा प्रभावित किया, जिसके चलते भारतीय जनता पार्टी में साल दर साल उनका कद बड़ा होता चला गया। लेकिन दोस्तों, उनके पॉलिटिकल करियर का सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट साल 2017 का उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव साबित हुआ, दरअसल ये वो समय था जब भारतीय जनता पार्टी को 2015 के दिल्ली इलेक्शन में आम पार्टी द्वारा बुरी तरह से हार मिली थी। ऐसे में पार्टी के लिए 2017 का यूपी इलेक्शन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया था और बीजेपी किसी भी हाल में इस इलेक्शन को हारना नहीं चाहती थी। तो दोस्तों, अब बीजेपी के सामने सबसे बड़ा सवाल यह था कि यूपी में सीएम का चेहरा किसको बनाया जाए और इस सवाल के जवाब के लिए 2016 में गोरखनाथ मंदिर के अंदर एक मीटिंग भी की गई, जिसमें कि बीजेपी और आरएसएस के सभी नेता शामिल हुए थे और सभी ने आपस में मिलकर यह फैसला लिया कि इस बार बीजेपी की तरफ से यूपी के सीएम उम्मीदवार योगी आदित्यनाथ जी होंगे। और फिर योगी जी का नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी ने यूपी के अंदर पूर्ण बहुमत से किस तरह से सरकार बनाई, वो सब तो हम सभी लोग जानते ही हैं। आज योगी जी सिर्फ यूपी के सीएम ही नहीं बल्कि गोरखनाथ मंदिर के महंत भी हैं। दरअसल 2014 में महंत अवैद्यनाथ जी का देहांत हो जाने के बाद से नाथ पंथ के ट्रेडिशनल रिचुअल्स के अनुसार योगी जी को गोरखनाथ मंदिर का महंत और पीठाधीश्वर बना दिया गया था और तभी से वे इस जिम्मेदारी को संभाले हुए हैं। योगी जी की दिनचर्या की अगर बात करें तो वो एक बिल्कुल सिंपल लाइफ जीना पसंद करते हैं और आप लोगों ने तो देखा ही होगा कि वे हमेशा भगवा रंग का सादा कुर्ता पहने हुए ही नजर आते हैं। और उनके बारे में एक खास बात यह भी है कि वे कुत्ते, बिल्ली, बंदर और गाय जैसे जानवरों से बहुत प्यार करते हैं। खासतौर से गायों से तो उनका इतना ज़्यादा लगाव है कि वो हर सुबह खुद नाश्ता करने से पहले गायों को चारा खिलाते हैं। और इतना ही नहीं, सुबह में कामों से निपटने के बाद वे हर रोज गौशाला में गायों की सेवा भी करते हैं। इस समय योगी जी की उम्र उनचास साल है और वे दूसरी बार यूपी के सीएम बन चुके हैं, यानी कि वे आगे भी उनके सामने एक लंबा पॉलिटिकल करियर है। इसके अलावा योगी जी योगवाणी नाम के एक मंथली मैगजीन के चीफ एडिटर भी हैं। साथ ही वे यौगिक षष्टकर्म, हठ योग, हिंदू राष्ट्र नेपाल, वर्तमान एवं भविष्य और राजयोग जैसी कई किताबें लिखकर उन्हें पब्लिश भी कर चुके हैं। दोस्तों, योगी जी के बारे में कयास लगाए जा रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के बाद अगला पीएम योगी आदित्यनाथ जी होंगे। इसके बारे में आपका क्या कहना है? क्या उन्हें प्रधानमंत्री का पद मिलना चाहिए? कमेंट कर जरूर बताना। तो दोस्तों, यह थी कहानी यूपी के सीएम बने योगी आदित्यनाथ की।